नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सामान्य अध्ययन यानी कि Gk GS के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। देखो दोस्तों, ये 25 क्वेश्चन काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन प्रीवियस कई एग्जाम में पूछे भी गए हैं और दोस्तों इन सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, लोक लेखा समिति के चेयरमैन की नियुक्ति कौन करता है? तो देखो दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर में लाया हूं, यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि आपने कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया। तो दोस्तों लोक लेखा जो समिति होती है इसके चेयरमैन की नियुक्ति की जाती है लोकसभा स्पीकर के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, यहाँ से कुछ और फैक्टों को हमें समझना होगा। जो लोक लेखा समिति होती है इसका अध्यक्ष कौन होता है? तो लोक लेखा समिति का अध्यक्ष होता है विपक्ष का नेता, ठीक है। और इसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाती है। और देखो दोस्तों, जो लोक लेखा समिति है इसको शॉर्ट में कहा जाता है पीएसी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो पब्लिक अकाउंट कमेटी इसका फुल फॉर्म होता है। और इसमें कुल कितने सदस्य होते हैं? तो इसमें कुल बाईस सदस्य होते हैं, ठीक है। पंद्रह सदस्य होते हैं लोकसभा से और सात सदस्य होते हैं राज्यसभा से। और ये जो समिति है ये भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी के द्वारा दिए गए लेखा परीक्षण संबंधी प्रतिवेदनों की जांच करती है। तो इस क्वेश्चन से ये सारी बातें, ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। नंबर सेकंड क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नंबर सेकंड हमारा क्वेश्चन है, चंद्रमा के आंतरिक भाग की परछाई को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों चंद्रमा के आंतरिक भाग की जो परछाई होती है उसको उम्ब्रा कहा जाता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उम्ब्रा कैसे लिखेंगे? U M B R A, ठीक है, उम्ब्रा इसको कहा जाता है। और देखिए दोस्तों, यहाँ से दो फैक्ट आपको याद रखना है। एक तो आपको याद रखना है कि जो चंद्रमा का प्रकाश होता है, जो चंद्रमा का प्रकाश होता है इसको पृथ्वी तक पहुंचने में कितना टाइम लगता है? तो 1.3 सेकंड का टाइम लगता है, ठीक है। दूसरा फैक्ट आपको याद रखना है कि चंद्रमा की सतह पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो दोस्तों चंद्रमा की सतह पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति था नील आर्मस्ट्रांग। और ये कब पहुंचा था चंद्रमा की सतह पर? तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर में पहुंचा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्रियों की नियुक्ति की जाती है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के अनुसार मुख्यमंत्री जो हैं ये राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं, ठीक है। और जो अन्य मंत्री होते हैं उनकी भी नियुक्ति कौन करता है? तो उनकी भी नियुक्ति करते हैं राज्यपाल, ठीक है। लेकिन जब अन्य मंत्रियों की नियुक्ति की बारी आती है तो उसमें मुख्यमंत्री की सलाह लेना जरूरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगती? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ईरान की लगती है, अजरबैजान की लगती है, रूस की लगती है, लेकिन उज्बेकिस्तान की सीमा जो है ये कैस्पियन सागर से नहीं लगती। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इस क्वेश्चन को समझना होगा। तो देखो दोस्तों, जो कैस्पियन सागर है इससे पांच देशों की सीमाएं लगती हैं, ठीक है। पांच देशों के नाम आपको पता होना चाहिए। पहला है ईरान, दूसरा है अजरबैजान, तीसरा है रूस और चौथा है तुर्कमेनिस्तान और पांचवा है कजाकिस्तान, ठीक है। तो ये पांच देश आपको याद रखना है। इन देशों की सीमा जो है ये कैस्पियन सागर से लगती है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश खाड़ी देश के अंतर्गत नहीं आता? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो यमन देश है, जो यमन देश है ये खाड़ी देश के अंतर्गत नहीं आता। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि छह देश ऐसे हैं जो कि खाड़ी देश के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। कौन कौन से हैं? एक तो ओमान है, दूसरा कतर है, तीसरा बहरीन है, चौथा सऊदी अरब है, पांचवा कुवैत है और छठवां है यूएई। ये छह ऐसे देश हैं जो कि खाड़ी देश के अंतर्गत आते हैं। और देखिए दोस्तों, इन खाड़ी देशों का एक राजनीतिक और आर्थिक गठबंधन परिषद भी है, ठीक है। इस परिषद को क्या कहा जाता है? तो इसको जीसीसी कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल। इसको हिंदी में खाड़ी सहयोग परिषद कहा जाता है। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना की गई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये रियाद के अंदर स्थित है, ठीक है। रियाद सऊदी अरब के अंदर इसका हेडक्वार्टर स्थित है। और इसके कार्य संचालन की भाषा क्या है? तो अरबी है, ठीक है। क्वेश्चन सीधा पूछा जाता है कि खाड़ी सहयोग परिषद इसके कार्य संचालन की भाषा क्या है? तो अरबी है। ये सारी बातें, ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। खासकर आपको याद रखना है कि खाड़ी देश के कितने हैं? छः हैं, ठीक है। और उनका नाम आपको याद रखना है। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत सरकार में सर्वोच्च शासकीय अधिकारी कौन होता है? तो दोस्तों, भारत सरकार में सर्वोच्च शासकीय अधिकारी होता है भारत के मंत्रिमंडल का सचिव। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए दोस्तों, जो भारत के मंत्रिमंडल का सचिव है, इस पद का सृजन कब किया गया था या फिर इस पद का आरंभ कब से हुआ था? तो 1950 से इस पद का आरंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य का लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधित्व अधिक है? तो देखो दो, दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर लोकसभा व राज्यसभा की सबसे ज़्यादा सीटें हैं। यदि हम बात करें उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटें कितनी हैं, तो उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटें हैं अस्सी, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की सीटें कितनी हैं, तो उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की सीटें हैं इकतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खोपड़ी का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा में किया जाता है? तो दोस्तों, खोपड़ी का अध्ययन किया जाता है फ्रोनोलॉजी के अंतर्गत। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखो दोस्तों, एंथोलॉजी नंबर बी पे लिखा है, ये क्या होता है? तो देखिए दोस्तों, पुष्पों के अध्ययन को कहा जाता है एंथोलॉजी, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है पेडोलॉजी, तो मृदा के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मृदा के अध्ययन को कहा जाता है पेडोलॉजी। तीनों आपको याद रखना है।
नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है लिथियम त्रिकोण या फिर लिथियम ट्रायंगल के अंतर्गत कौन सा देश नहीं आता? तो देखिए दोस्तों इन चार में से जो पेरू देश है ये लिथियम त्रिकोण के अंतर्गत नहीं आता, तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि लिथियम त्रिकोण के अंतर्गत तीन देश आते हैं, ठीक है, कौन कौन से? एक तो है अर्जेंटीना, दूसरा है बोलिविया और तीसरा है चिली। ये तीन देश जो हैं ये लिथियम त्रिकोण के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। और इन तीन देशों में संसार की चौवन परसेंट लिथियम पाई जाती है। इन तीन देशों में पूरे संसार की चौवन परसेंट लिथियम पाई जाती है। अब दोस्तों क्वेश्चन में बात हुई है लिथियम की, तो लिथियम का फॉर्मूला क्या होता है? एल आई होता है। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? तीन होता है। और दोस्तों जो लिथियम है ये सबसे हल्की धातु है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे हल्की धातु कौन सी है, तो आप कहेंगे लिथियम है। और दोस्तों इसके अपोजिट क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे भारी धातु कौन सी है, तो आप कहेंगे ऑस्मियम जो है ये सबसे भारी धातु है। तो ये सारी बातें, ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है भारत में मुद्रा की दशमलव प्रणाली कब अपनाई गई? तो दोस्तों भारत में मुद्रा की दशमलव प्रणाली ये अपनाई गई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है न्यू इंग्लैंड औद्योगिक प्रदेश किस देश में है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन अभी NTPC Railway के एग्जाम में पूछा गया था और मोस्टली बच्चों ने इंग्लैंड क्लिक किया था, ठीक है, लेकिन नहीं, जो न्यू इंग्लैंड औद्योगिक प्रदेश है ये स्थित है अमेरिका के अंदर, ठीक है। कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, इसलिए आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सूर्य किरण भारत और किस देश के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? तो देखो दोस्तों जो सूर्य किरण है ये अपने देश भारत और नेपाल के बीच में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है किसके शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है? तो देखो दोस्तों जो शाहजहां का शासनकाल है इसके शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है, ठीक है। और देखो दोस्तों बात हुई है शाहजहां की, तो जो शाहजहां है ये मुगल काल का शासक था, आप लोग जानते होंगे। और जो मुगल वंश है इसका संस्थापक कौन था? तो बाबर था। और मुगल वंश की स्थापना बाबर ने कब की थी? तो 1526 ईस्वी में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है भारत के प्रथम महान्यायवादी कौन थे? तो देखो दोस्तों भारत के प्रथम महान्यायवादी थे एम सी सीतलवाड़। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों यदि हम इनके पीरियड की बात करेंगे, इनके कार्यकाल की बात करेंगे, तो इनका कार्यकाल रहा था 1950 से लाकर उन्नीस तक, ठीक है।
और देखो दोस्तों, जो महान्यायवादी है इसको क्या कहा जाता है इंग्लिश में? तो इसको इंग्लिश में कहा जाता है अटॉर्नी जनरल, ठीक है। और अटॉर्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी पद का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद छिहत्तर में महान्यायवादी पद का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य की आकस्मिक निधि किसके द्वारा संचालित की जाती है? तो देखो दोस्तों, जो राज्य की आकस्मिक निधि होती है ये राज्यपाल के द्वारा संचालित की जाती है, ठीक है। और देखो दोस्तों, यदि आपसे पूछा जाए कि आकस्मिक निधि का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है, तो अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के दो में, ठीक है, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के दो में राज्य की आकस्मिक निधि का वर्णन किया गया है। और दोस्तों आकस्मिक निधि इसका गठन कब किया गया था? तो इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ पचास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में एकमात्र मटमैला ज्वालामुखी किस स्थान पर स्थित है? तो देखो दोस्तों, स्थान पूछा गया है, तो भारत का एकमात्र मटमैला ज्वालामुखी जो है ये बाराटांग द्वीप पर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए दोस्तों, ये बाराटांग द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है अंडमान निकोबार में। कहाँ पर? अंडमान निकोबार में ये स्थित है। और देखिए दोस्तों, ये जो ज्वालामुखी है यहाँ के स्थानीय लोग इसको स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? तो यहाँ के लोग इसको स्थानीय भाषा में जलकी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जलकी ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है? तो आप कहेंगे बाराटांग द्वीप अंडमान निकोबार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस महिला समाज सुधारक को पंडिता के उपनाम से जाना जाता है? तो देखो दोस्तों, पंडिता के उपनाम से जाना जाता है रमाबाई को। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ये रमाबाई कौन थी? तो देखिए दोस्तों, रमाबाई ने उन्नीस अठारह सौ इक्यासी में, कब? अठारह सौ इक्यासी में आर्य महिला समाज की स्थापना की थी महाराष्ट्र में, ठीक है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि आर्य महिला समाज की स्थापना की किसने की थी? तो पंडित रमाबाई ने की थी। और कब की थी? तो अठारह सौ इक्यासी में की थी। और कहाँ पर की थी? तो महाराष्ट्र में की थी, ठीक है। और आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, ये आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन एच को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो देखो दोस्तों, विटामिन एच को विटामिन बी सेवन कहा जाता है, ठीक है, विटामिन बी सेवन कहा जाता है। और जो बायोटीन है ये विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम है, तो इसको उपर्युक्त दोनों नामों से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नगर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है? तो देखो दोस्तों, मोइनुद्दीन चिश्ती जो हैं इनकी दरगाह स्थित है अजमेर में। कहाँ पर? अजमेर राजस्थान में इनकी दरगाह स्थित है। और देखो दोस्तों, मोइनुद्दीन चिश्ती कौन थे? तो ये फेमस सूफी संत थे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ से एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी दरगाह थी जिस पर अकबर जो है दर्शन करने हेतु अधिक बार जाता था, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर अकबर दर्शन करने हेतु अधिक बार जाता था। ये क्वेश्चन पूछा गया था, मैंने इसलिए यहाँ पर इसको इंक्लूड किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश की संसद का नाम राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि नेशनल कांग्रेस है?
तो देखिए दोस्तों, जो अर्जेंटीना है, ठीक है, जो अर्जेंटीना देश है, इसकी संसद का क्या नाम है? तो राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि नेशनल कांग्रेस है, ठीक है। वहीं दोस्तों यदि हम बात करें कि बहरीन देश की संसद का क्या नाम है, तो बहरीन देश की संसद का नाम है सलाहकार परिषद। क्या नाम है? सलाहकार परिषद जो है ये बहरीन देश की संसद का नाम है। और दोस्तों जापान देश की संसद का क्या नाम है? तो जापान देश की संसद, इसका नाम जो है हमेशा पूछा जाता है, डाइट, ठीक है, डाइट जो है ये जापान देश की संसद का नाम है। और ओमान देश की संसद का क्या नाम है? तो देखो दोस्तों, ओमान देश की जो संसद है इसका नाम है राजशाही, ठीक है, राजशाही नाम है। और राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि नेशनल कांग्रेस जो है ये अर्जेंटीना देश की संसद का नाम है। तो चार देश और उनकी संसदों के नाम आपको याद हो गए होंगे इस क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोरा की गुफाएं एवं शैलचित्र मंदिर किससे संबंधित हैं? तो देखो दोस्तों, सबसे पहले आपको याद रखना है कि जो एलोरा की गुफाएं और शैलचित्र मंदिर हैं ये कहाँ पर स्थित हैं? तो ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित हैं। कहाँ पर? ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित हैं। और देखिए दोस्तों, इन गुफाओं में बौद्धों बौद्धों, जैनों और हिंदुओं से संबंधित मंदिर स्थित हैं, ठीक है। और देखो दोस्तों, इन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने इन मंदिरों का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का पहला व एकमात्र राज्य कौन सा है जिसका वित्तीय वर्ष एक जनवरी से शुरू होकर इकतीस दिसंबर तक चलता है? तो देखो दोस्तों, भारत का पहला राज्य है और भारत का अभी तक एकमात्र ऐसा राज्य है जिसका वित्तीय वर्ष एक जनवरी को शुरू होता है और इकतीस दिसंबर तक चलता है। कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आमतौर पर दोस्तों भारत और उसके सभी राज्य जो हैं इसका वित्तीय वर्ष शुरू होता है एक अप्रैल से, ठीक है, एक अप्रैल से शुरू होता है और कब तक चलता है? तो इकतीस मार्च तक चलता है। लेकिन भारत का जो मध्य प्रदेश राज्य है ये पहला ऐसा राज्य है और अभी तक एकमात्र ऐसा राज्य है जिसने अपना वित्तीय वर्ष चेंज कर लिया है। और मध्य प्रदेश का वित्तीय वर्ष शुरू होता है एक जनवरी से और चलता है इकतीस दिसंबर तक, ठीक है। मध्य प्रदेश सरकार ने ये वित्तीय वर्ष कब चेंज किया था? तो दो हज़ार अठारह में चेंज किया था। अब दोस्तों आपको कमेंट करके बताना है यहाँ पर कि आरबीआई का जो वित्तीय वर्ष है, ठीक है, आरबीआई का जो वित्तीय वर्ष है ये कब से कब तक चलता है। मैंने आरबीआई पर एक सेपरेट वीडियो बनाया था जहां पर मैंने आरबीआई से जुड़े पच्चीस क्वेश्चन बताए थे, ठीक है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप हमारा वो वीडियो भी देख सकते हैं, उसकी लिंक मैं यहाँ पर आई बटन में डाल दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर कितने सेकंड तक बना रहता है? तो देखिए दोस्तों, रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो वस्तु के हट जाने के एक बटे सोलह सेकंड तक, कितना? एक बटे सोलह सेकंड तक स्थिर बना रहता है।
बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीला थोथा क्या है? तो देखो दोस्तों, जो कॉपर सल्फेट है, जो कॉपर सल्फेट है इसको ही नीला थोथा कहा जाता है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो नीला थोथा है इसका प्रयोग कीटनाशक के रूप में किया जाता है, ठीक है। और नीला थोथा इसका फॉर्मूला कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो C U S O four into five H two O जो है ये नीला थोथा का फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सोडियम क्लोराइड का पीएच मान कितना होता है? तो दोस्तों सोडियम क्लोराइड इसका पीएच मान सेवन होता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए दोस्तों, जो सोडियम क्लोराइड है इसको ही साधारण नमक कहा जाता है, ठीक है। और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो इसका रासायनिक सूत्र होता है NaCl, ये भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं अपने प्रीवियस वीडियो से। क्वेश्चन है पूछा गया है कि जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको इसका आंसर कमेंट करके बताना है। और दोस्तों आपको बताना है कि जगन्नाथ मंदिर जो है ये किस भगवान को समर्पित है। तो दोस्तों थैंक यू वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जो नए स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में दबा लें बेल आइकन, ताकि जब भी मैं कोई लेटेस्ट और नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी, या फिर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोज़ को ज़रूर देख लें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।